हुआ परिख्ति जी अगि पुर्मीं त drifting लाकिंग मैस का चार पांच चैप्टर ररख दिया था है इपकर और छे जे दिखाया है आूच 1 जे ही तित श ज्रुटर कभी वी फिर से 4-5 chapter का भेज़ दूँगा और परसो कंपलीट कर दूँगा ठीक है उससे काम चल जाएगा हाँ, कुछ तो हो जाएगा फॉर्मूला था उसमें और साथ में कुछ इक्जामपल्स भी थे हाँ फॉर्मूला है कुछ एक्जामपल्स हैं, उसके जड़ ये बनाईएगा और मैस के लिए प्रीवियस एर क्वेश्चन सबसे जादा इंपोर्टेंट है घटना चक्र में जो प्रीवियस एर क्वेश्चन दिया होगा वो मिश्चित तौर पर करिएगा उससे जितना प्रैक्टिस हो जाएगा उतना कहीं और से नहीं होगा और जो नया प्रैक्टिस सेट वगेरा आता है मार्केट में वो जो बना रही होंगी तो उसमें भी आपको मैस कर लेंगे बुसरा जी अपना माइक ओफ सर लिये प्लीज अब बोलिये प्रिति जी जा जा रहे थी यह जो आज वाला है वो डाटा जो पीछे तक लिखे हुए अपने नोट्स में उसको मतलब अपडेट कर लेंगे ना आज कही साब से हाँ बिल्कुल बिल्कुल नहीं यह जो डाटा आज मैंने हिंदुस्तान वाला भेजा है वही ना हाँ तो वही डाटा तो है मैंने जो दूजार इकीस वाला जो वीडियो भी बनाया है और आप लोग को नोट्स भी दिया हूं सेम डाटा है वो लिटेश डाटा है 2020 वाला अच्छा हाँ हर एक दो साल पर आता है यह फोरेश्ट रिपोर्ट तो दो हजार इस निति आयोग का दो तीन साल पहले पूछे हुए था पूछ सकता है क्यों नहीं पूछ सकता है वित्त आयोग निति आयोग यह सब पूछेगा ना वित्त आयोग पूछे या ना पूछे निति आयोग तो जरूर पूछेगा वित्त आयोग की अस्थापना तो यह सब पूछा आ सकता है योजना आयोग जो था उस वो कब से सुरू हुआ यह सब पूछ सकता है जय है लिकुल को सब्सक्राइब अलो उद्गर्स सर जुड़े हैं हमारे साथ जयहिन सर सर गुड इवनिंग गुड इवनिंग जयहिन सर सर जयहिन कैसे हैं सर एक ची बितरी है यह जो मैसेज मैं नहीं देख पा रहा हूं यह मैसेज जो आ रहा है क्लास का यह पीन मैसेज में चला जा रहा है जिसके वैसे मैं सो नहीं कर पा हूं मतलब बहुत कोश्य करके यह मैसेज मुझे मिला क्लास चाल हो रहा है ऐसा क्यों हो रहा है मतलब इस पे पीन मैसेज में दिखा रहा है जान बूज करके सेटिंग किया जाता है ताकि वो मेसेज पीछे ना जाए सबसे उपर दिखता रहे हो अब लोग जुर रहे हैं बस दो मिनट और दो मिनट के बाद स्टार्ट करेंगे आज कम्प्लीट करते हैं हम लोग इंजिन फ्रीडा में स्ट्रगल जो है न वो 1935 तक कम्प्लीट करते हैं आज एक दिर गटे में आराम से ग्रूप में जिसमें जैसे बिहार के जितने भी संस्थान है न या फिर कोई भी जो सुतंत्रता संग्राम के दौरान कोई भी जो आपका संस्थान बना बिहार में उससे जुरे हुए जितने भी लोग हैं उसमें बहुत कंख्यूजन होता है या फिर कोई भी जो आंदोलन हुआ था उसमें बिहार से कौन-कौन से किस जीले से कौन-कौन से लोग जुड़े हुआ है उसमें बहुत ज्यादा कन्ख्यूजन होता है तो उसका मैं सोचा हूँ कि एक अलग से नोट्स बनाऊंगा और वो आप लोग को दे दूँगा वो बहुत काम आएगा मुझे भी बड़ा दिक्कत होता था पिछले बार जब एक्जाम दिया या फिर उससे पहले भी जब दिया तो इसमें बहुत ज़्यादा कन्ख्यूजन होता है और खास कर के लिए वह भी पूछता है ने सर किसने पढ़ाई छोड़ दिया किसने वाकाल को पुलिस ने सोते हुए किस तारी को गिरस्टार किया अब इस तरह का क्वेशन आएगा तब तो उसका कोई उपाय नहीं है लेकिन ये संस्थान से जुरा हुआ या फिर किस जिला से किस आंदोलन में कौन-कौन लोग जुरे हुए थे ये सब का बनाया जा सकता है इंतिया इस तरह का रहता ही रहता है और चार पाच नंबर बहुत मायने रखता है चले स्टार्ट करते ठीक है नोट्स जो मैंने आप लोग को दिया था मॉडर्न हिस्ट्री का उसी से आगे भड़ते हैं 1857 की क्रांती हम लोग देखी चुके थें कॉंग्रेस भी हम लोग देख चुके थें एक ये टॉपिक है आपका कि भारतीय राश्त्री कॉंग्रेस की अस्थापना से पहले कुछ बहुत इंपोर्टेंट संगठन अस्थापित हुए थे कुछ देश में भी थे और कुछ वि 183 के दसक में हेनरी विवियंडे यो ने हिंदू कॉलेज कालकट्ता के अध्यापक थें उन्होंने प्रकासन किया था दह इस्ट इंडियन का थे क्राने किनोंने किया था है Association ये कॉन थे हिंदू कॉलेज कलकटा के अध्यापक थें तो पहला पॉइन तो ये हो गया अच्छ राजनितिक आंदोलनों का सुत्रपात किनों ने किया था ये क्वेस्टन पूछा जा चुका है तो इसका एंसर होका राजा राजा राभ होगा आवाज कट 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 कर रही है सब को आवाज कट रही है स्वेता जी आपके हां नेटवर्क कुछ इसू होगा इस कारण से आपको कट कर रही है आवाज एक बाद डिसकनेक्ट करके फिर से कनेक्ट हो जाए तो मेरे हिसाब से ठीक हो जाएगा चले नेक्ष्ट है हमारा बंग भासा प्रकासक सभा बंग भासा प्रकासक सभा 1836 इस्वी में राजा रा मोहन राय के साथी या अनुयाई जो थे उन्होंने ये काम किया था ठीक है इसकी अस्थापना की थी राजा रा मोहन राय से जुड़ा हुआ है ये भी है बंग भासा प्रकासक सभा और इसमें सबसे ज़्यादा जो इंपोर्टेंट है वो है लैंड होल्डर से सोसाइटी या फिर जमिनदारी एसोसियेशन चीक है और यहां 1838 इस्वी में कलकत्ता में अस्थापित किया गया था द्वारका नात्य टैगोर एवं अन्य जमिनदार सहयोगियों के द्वारा और यहां जो है सबसे पहला संगठित प्रयास था लोगों को एक साथ जोर करके और फिड़में स्ट्रगल में पार्टिसिपेट करने के लिए इसलिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है प्रथम संगठित राजनितिक प्रयास जिसने समवैधानिक उपचारों का प्रयोग किया था तो लैंड होल्डर सोसाइटी यादर कियेगा 1838 इस्वी द्वारका नात्य टैगोर ठीक है और इसका सम्मंद था ब्रिटिस इंडिया सोसाइटी से जो की इंगलेंड में एडम्स के द्वारा अस्थापित किया गया था और लैंड होल्डर सोसाइटी के सदस्यों में सामिल थे द्वारका नात्य टैगोर, राधा कांत देव, प्रसंद कुमार ठाकुर, राजा काली कृष्न इत्यादी ठीक है ये सब भारतिये सदस्य थे और इसमें प्रसंद कुमार ठाकुर जो थे वो सचीव थे ठीक है जौन क्रैफर्ड जो थे वो लंदन में इस सोसाइटी के प्रतिनिदी थे ठीक चलिए नेक्स्ट है बिटिस इंडियन एसोसियेशन यह भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है बिटिस इंडियन एसोसियेशन इसके संस्थाबक थे राधा कांत देव 28 अक्टूबर 1851 को यह अस्थापित हुआ था और इसका मुख पत्र था हिंदु पैट्रियोट हिंदु पैट्रियोट बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है हिंदु पैट्रियोट का प्रकासन किनों ने किया यह भी पूछा जाता है तो राधा कांत देव ठीक है चली आगे देख लेते हैं नेक्स्ट है आपका इंडियन लीग का अस्थापना हुआ था सितंबर 1875 में और अस्थापना की थी जो की अमरित बाजार पत्रिका के संस्थापक एवा मालिक थे तो अमरित बाजार पत्रिका बहुत इंपोर्टेंट पत्रिका थी इसके मालिक थे इंडियन लीग की अस्थापना हुआ ने की थी 1875 इसवी में यह याद रखिएगा ठीक है इसके संस्थापक थे आनंद मुहन बोश और बाद में सुरेंद्रनात बनर जी जो थे वो भी इससे जुरे थे अच्छा यहाँ पर एक क्वेशन मनता है सुरेंद्रनात बनर जी को किस उपनाम से जाना जाता है कुछ बताएगा शर ऑप्सन दीजे सेर ऑप्सन नहीं है वेताज बादसा उनको बेताज बादसा का जाता है ठीक है सुरेंद्रनात बनर जी को याद रखिएगा नेश्ट है इंडियन एसोसियेशन यह भी बहुत जादा इंपोटेंट है इंडियन एसोसियेशन के अस्थापना 1876 में की गई थी 1876 में और कलकत्ता के अलबर्ट हॉल में इसके अस्थापना हुई थी किनों ने की थी सुरेंद्रनात बनर जी तथा आनंद मोहन बोस ने किया था आनंद मोहन बोस इसके सचिर थे याद रखिएगा ठीक है और हाँ ये सुरेंद्रनात बनर जी ने एक पत्रिका का संपादन किया था जिसका नाम था बंगाली तो यह भी याद रखिएगा बंगाली के संपादक कौन थे सुरेंद्रनात बनर जी थे नेक्स्ट है आपका बंबई एसोसियेशन बंबई एसोसियेशन के अस्थापना दादा भाई नोरोजी ने की थी ठीक है संस्थापक थे दादा भाई नोरोजी और 1852 में इसके अस्थापना की गई थी नाम था बंबई एसोसियेशन नेक्ष थे बंबई प्रेसिडेंसी एसोसियेशन इसकी अस्थापना की थी फिरोज सामेता, बदरोदिन तयव जी, केटी तैलंग और कासीनात त्रयमबक ने 1885 में इसकी अस्थापना हुई थी, ठीक है तो कॉंग्रेस की जब अस्थापना हुई थी, उसी समय इसकी भी अस्थापना हुई थी याद रखिएगा पूछा जा चुका है मद्रास महाजन सभा 1884 इसवी में इसकी अस्थापना हुई थी और संस्थापक थे इसके बीर राघवाचारी M. वीर राघवाचारी ठीक है और एक और अस्थान साल लंदन इंडिया सोसाइटी इसकी अस्थापना भी की थी दादा भाई नौरोजी ने लंदन इंडिया सोसाइटी 1865 लंदन में अस्थापना हुई थी दादा भाई नोरोजी ने की थी और एक और संस्थान था East India Association इसका भी अस्थापना किया था दादा भाई नोरोजी ने 1866 में तो 1865 में लंदन इंडिया सोसाइटी और 1866 में इस्थापना दादा भाई नोरोजी ने की थी आगे और भी है कुछ संस्थाओं के नाम है एसियाटिक सोसाइटी के अस्थापना बिलियम जोन्स ने की थी याद रखियेगा बंगाल में 1784 में इसके बाद है परम हंस मंडली या भी पूछा या चुका है गोपाल हरी देश्मुक याद रखियेगा आगे है आपका यूनाइटेट इंडियन कमीटी व्योमेश चंदर बनर जी डबलू सी बनर जी जो की पहले अध्यक्ष थे किसके कॉंग्रेस के आगे नेक्ष्ट है सारदा सदन यहाभी पूछा या चुका है सारदा सदन पंडिता रमाबाई ने इसके अस्थापना की थी पंडिता रमाबाई सर्वेंट्स ओफ इंडिया सोसाइटी गोपाल कृष्ण गोखले याद रखियेगा आगे है मुस्लिम लीग ये तो पता ही होगा आगाखा और सलिमुल्लाः यदि दोनों अप्सन में आता है और कोई एक मारना हो तो सलिमुल्लाः मारिएगा ठीक है सेकेंड नंबर पर आएगा आगाखा आगे अनुसीलन समीती या भी कई बार पूछा या चुका है भुपेंद्र दत्थ और वारिंद्र घोष कलकत्ता में 1907 इस वी में ठीक है अनुसीलन समीती नेक्स्ट है गदर पार्टी या तो कई बार पूछा या चुका है लाला हर्दयाल याद होगा आप लोग को ही आगे भी हम लोग पढ़ेंगे होम रूल लीग या आपके बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट बाल गंगाधर तिलक ने पूने में नित्रित्व किया था और एनी बेसेंट ने अड्यार में ठीक है 1916 में अस्थापित हुआ था होम रूल लीग और हमें चार्ज में लगा लूँ इसको और भी बहुत सारा संस्थान है इसमें थोरा सा हम लोग देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है तो यहां पर है अवध किसान सभा या पहले भी बता चुका हूँ बाबा राम चंद्र अवध किसान सभा उसके बाद है स्वाराज पार्टी यह बहुत ज़्यादा स्वाराज पार्टी, इसके संस्थापक थे चितरंजन दास और मोतिलाल नहरू, स्वाराज पार्टी, चितरंजन दास और मोतिलाल नहरू, इलाहबाद में अस्थापना हुई थी, 1923 में, 1923, आगे है, हिंदुस्तान रिपबलिकन एसोसीयेशन, यह भी बहुत ज्यादा इंदोस्तार रिपब्लिकन एसोसियेशन जिसके सदस्य भगत सिंग जी भी थे चंदर सेखा राया लित्यादी थे इसके अस्थापना सचिंद्र सान्याल ने की थी कानपुर में 1924 इसके बाद है राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग या तो आज भी कारेरत है राश्ट्रिय स्व बलिराम हेडगेवार इनका पूरा राम है और नागपूर में इसका मुख्याला है 1925 में अस्थापना की गए थी नेक्स्ट है नौजवान भारत सभा या भगत सिंग ने अस्थापना की थी और यस्पाल भगत सिंग और यस्पाल याद रखियेगा या 1926 इस्वी नेक्स्ट है आपका HSRA हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन इसकी भी अस्थापना की थी भगत सिंग ने की थी दिल्ली में फिरोज सा कोटला मैदान में 1928 इस्वी में ठीक है उसके बाद है खुदाई खित्मतगार खुदाई खित्मतगार की अस्थापना खान अब्दुल गफार खान ने की थी जिनको सेमान्त गांधी भी कहा जाता है पेशावर में अस्थापना हुई थी 1929 इस्वी में ठीक है उसके बाद है आपका इंपोर्टेंट है प्रगतिसील लेखक संग के अस्थापना की थी मुंसी प्रिम चंद ने ठीक है उसके बाद है स्वतंत्र स्रमिक पार्टी यहाँ डॉक्टर अमेदगर ने अस्थापना की थी मुंबई में उसके बाद है अखिल भारतिय किसान सभा यह तो कई बार पूचा आ चुका है BPSC में अखिल भारतिय किसान सभा स्वामी सहजानन सरस्वती और N.G. रंगा स्वामी सहजानन सरस्वती और N.G. रंगा ने अस्थापना किये थी अखिल भारतिये किसान सभा लखनों में 1936 कव किया गया था यहाँ भी पूछा जा चुका है वीपेसी में तो 1936 याद रखियेगा और स्वामी सहजानन सरस्वती याद रखियेगा अखिल भारतिये किसान सभा नेक्स है फॉरवड ब्लोक ये तो आप लोगों को पता ही होगा सुभासचंद्र बोस फॉरवड ब्लोक कलकटा में 1949 में जब उन्होंने इस्तिफा दिया था उसके बाद तृपूरी अधिवेशन से इस्तिफा देने के बाद जो है इन्होंने forward block case था अपना की थी next है आपका आजाद हिंद फॉज आजाद हिंद फॉज जो है रास बिहारी बोस 1942 जापान में ठीक है याद रखेगा ये भी कई बार पूजा जा चुका है और आजाद हिंद सरकार सुभास चंदर बोस 1943 जापान में ठीक है अब इंडियन निशनल कॉंग्रेस हम लोग पढ़ी चुके हैं समाज सुधार अंदोलन हम लोग पढ़ी चुके हैं आगे चलते हैं उदारवादी युग में 1905 इसवी तक उदारवादी युग था आप लोग को पता ही है उदारवादी नेता कौन-कौन थे उदारवादी नेता कौन थे चार अप्सन देदेगा और उसमें से पूछा जाएगा ठीक है तो कुछ जो प्रमुक उदारवादी नेता थे उनके नाम याद रखिये दादा भाई नौरोजी महादेव गोविंदर अनाडे फिरोज साह मेहता सुरेंदरनात बनर जी व्योमेश चंद्र बनर जी गोपाल कृष्न गोकले पंडित मदन मोहन मालविय इत्यादी ठीक है तो ये सब जो प्रमेंट नेंस हैं वो मैंने आपको बताया है ठीक है और उग्रवादी नेताओं ने इनका जो सिद्धान्त था इनका जो वर्किंग प्रिंसिपल था उदारवादी नेताओं का उसको कहा है राजनीतिक भिक्षा पृत्ती की संग्या दिया ठीक है ये याद रखिएगा अब उदारवादीयों ने जो है प्रत्रिका का प्रकाशन किया था कि condemnation की एक बिटिस समीती बनी थी जिसने 1890 इसी में इंडियन नामक मासिक प्रकाशन किया था याद रखिएगा अच्छा 1890 इसी में कॉंग्रेशने इंग्लैंड में अपना एक प्रतिमिधी मंदल भेजा था अब इसके सदस्य कौन-कौन थे सुरेंद्रनाथ बनरजी, W.C. बनरजी और A.O. Hume ठीक है याद रखिएगा भारत परिसद अधिनियम कब पारित हुआ था? 1892 वी याद रखिएगा भारत परिसद अधिनियम 1892 वी पारित हुआ था उदारवादियों के ही प्रयास से आगे हैं लॉड डफरिन का कुछ अंग्रेजों का कथन है कॉंग्रेस के बारे में जो की पूछा जाता है तो लॉड डफरिन का कथन है कि कॉंग्रेस केवल सुक्षम दर्सी अल्फ संख्यकों का प्रतिनिजित्व करती है याद रखिएगा इसके बाद इलगिन द्वीतिये का कथन है जो की पूछा जा चुका है उसका कथन है हमने भारत को तलवार के बल पर जीता है और इसे तलवार के बल पर ही अपने अधिन रखेंगे भी लॉड कर्जन का उनीस सौ इस्वी में कथन है कि कॉंग्रेस का महल भरभरा रहा है और भारत में रहते मेरी यह अंति मिक्षा है कि मैं इसके सांती पूर्ण मृत्यू में सहयोग कर सकूँ लॉड कर्जन नहीं सरप्रतम फूट डालो एमराज करो की निती अपनाई थी यह भी इंपोर्टेंट है उसके बाद है इसके बाद है धन निसकासन का सिध्धान्त यह भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है कई बार पूचाया चुका है कि धन निसकासन का सिध्धान्त किस ने दिया था दादा भाई नौरोजी ने दिया था उनकी पुस्तक का भी नाम पूचा जाता है तो पुवर्टी एंड अन ब्रिटिस रूल इन इंडिया और यह प्रकासित कब हुआ था अठारा सो सरसट हिस्वी 1867 यह चारो चीज पूचा जा चुका है इसलिए याद रखियेगा BPSC में भी पूचा जा चुका है अन एक्जामस में भी पूचा जा चुका है धन निस्कासन का सिधांत दादा भाई नौरोजी उनकी पुस्तक का नाम पुवर्टी एंड अन ब्रिटिस रूल इन इंडिया और प्रकासन हुआ था 1867 में आगे वो प्रथम भारतिये कौन थे जो की लिबरल पार्टी के उमिदवार के रूप में ब्रिटिस हाउस अफ कॉमन्स का चुनाओ जीते थे या क्वेशन पूचा जा चुका है BPSC में पूचा जा चुका है कि दादा भाई नौरोजी जब ब्रिटिस हाउस अफ कॉमन्स के सदस से चुने गए थे तब वो किस पार्टी से लड़े थे ये क्वेशन BPSC का है लिबरल पार्टी याद रखिएगा और 1882 इस वी याद रखिएगा ठीक है ये जो मैं बता रहा हूँ इसके पांडे से बता रहा हूँ लुजेंड में बहुत कुछ गलत दिया हुआ रहता है बंगाल विभाजन की घोषना करजन ने की थी 1905 इसवी में तो याद ही होगा इंपोर्टेंट है इसके अलावा करजन ने कुछ और निती अपनाई थी 1904 इसवी में विश्व विद्याले अधिनियम के द्वारा विश्व विद्यालियों को राजनीतिक संरक्षन में ले लिया था ठीक है करजन में लिया था याद रखिएगा अब है उग्र राष्ट्रवाद का उदे 1905 इसवी से लेकर 1929 इसवी तक इसमें कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट से जो कि हम लोगो के देखेंगे और deepest पहले देखते हैं उग्रवादी चरन के प्रमुख नेता कौन थे तो सबसे पहले तो लाल बाल पाल यादी होगा लाल बाल पाल का पूरा नाम बता सकती है कोई सुना यह दे रहा है लाल, अ, हाँ सबसे पहले तो यह हो जाएगा और साथ अर्विंध घ्ष यह च्यार जो यह थे वह प्रमुख उगरवादी नेता थे थिक है अरविंद घोस ने कहा था कि सोतंतरता हमारे जीवन का प्रमुख उद्देशे है और हिंदु धर्म ही हमारे इस उद्देशे की पूर्ती करेगा ये हू बहू कतन पूछा जा चुका है पहले बिपेसी में नहीं लेकिन दूसरे एक्जाम में पूछा जा चुका है तो याद रखियेगा और एनी बेसेंट का कथन है कि सारी हिंदू प्रणाली पस्चिमी सभ्यता से बढ़कर है यह भी कथन पूछा जा चुगा है इसलिए याद रखियेगा अब है कि उग्रवादी और उदारवादी दोरों में अंतर क्या था तो उदारवादी जो थे वो उच्च मध्यम वर्ग के प्रतिनिदी थे जबकि उग्रवादी जो थे वो निम्न मध्यम वर्ग के प्रतिनिदी थे उदारवादी जो थे उनका जनता से प्रत्यक्ष समवाद नहीं होता था जबकि उग्रवादी जो थे वो सामान्य जनों के बीच से ही आते थे और उनके कश्टों से वाकिफ थे उदारवादियों की जो नीती थी वो था प्रार्थना, प्रतिवेदन, अस्मरन पत्र, इत्यादी के माध्यम से अपनी मांग रखना और उग्रवादी जो थे उनका सिधान्थ था, निस्क्रिये प्रतिरोध, बहिस्कार एवं स्वदेसी पर बल देना ये तीनों point जो है वो पूछा जा चुका है ठीक है निस्क्रिय प्रतिरोध फिर आपका बहिस्कार और स्वदेशी परबल ये तीन option दिया हुआ था और इन में से चुनना था कि कौन उग्रवादियों का तरीका था कौन नहीं था ठीक है गटना चकर का question है नेक्स्ट उदारवादी जो थे वो पास्चात्य संस्कृति से प्रभावित थे जबकि उग्रवादी जो थे वो भारतिये संस्कृति के समर्थक थे भारतिये परवपराव के समर्थक थे ठीक है उदारवादी जो थे उनका बिटिस सरकार की न्याय प्रियता में विश्वास और अंग्रेजों के अधिन स्वासासर में ही वो संतोष्ट थे जबकि उग्रवादी जो थे वो बिटिस राजे का भहिस्कार करते थे तथा देश में स्वाराज एवं स्वाधिनता अस्थापित करना उनका उद्देश्य था ठीक है अब चलते हैं बहुत ज्यादा इंपोर्टिंट पॉइंट बंगाल विभाजन जहां से क्वेश्चिन निश्चित तोर पर पूछा जाता है ठीक है तो बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन थे करजन कब हुआ था इसका निर्ने लिया गया था बीस जुलाई को ठीक है और विभाजन प्रभावी कब हुआ था 16 अक्टूबर 1905 को विभाजन जो था वो प्रभावी हो गया था याद रखिएगा ठीक है 16 अक्टूबर 1905 को विभाजन प्रभावी हो गया था और रद कब हुआ था 1911 में उस समय वायसरे कौन थे 12 दिसंबर 1911 लॉर्ड हार्डिंग दृतियर ठीक है उसी समय दिल्ली दरवार का योजन हुआ था जिसमें बंगार विभाजन को रद किया गया था अब बंगाल जो था पहले उसमें बंगाल था विहार था और ओडिसा था ठीक है और टोटल जनसंख्या किती थी 7 करोर 85 लाग या भी हूबहू पूछा जा चुका है इसलिए मैं बता रहा हूँ 7 करोर 85 लाग और 1874 इसलिए में असम जो है वो बंगाल से अलग हो गया था ठीक है वाले असम भी बंगाल का ही गिसा हुआ करता था आगे बंगाल विभाजन का कारण क्या था तो लौड करजन ने बंगाल विभाजन का जो कारण है वह प्रसास्निक और सोविधा बताया था ठीक है लेकिन प्रमुख कारण जो था वह राजनीतिक था यह तो सब को पता है आगे देख लेते हैं बंगाल विभाजन की आलोचन की थी किनोंने सुरेंद्रनाथ बनर जी प्रिश्न कुमार मित्र प्रित्वी चंद्र राय इन सब लोगों ने संजीवनी नामक उनका अख़बार था जिसके माध्यम से बंगाल विभाजन का विरोध किया था ठीक है तो संजीवनी अख़बार से कौनकों लोग जुने हुए थे सुरेंद्रनाथ बनर जी कृष्न कुमार मित्र और प्रित्वी चंद्र राय ये तीनों नाम याद रखिएगा कम से कम दो नाम तो जरूर याद रखिएगा सुरेंद्रनाथ बनर जी और कृष्न कुमार संजीवनी पूछा जा चुगा है कि किस का पत्र था ठीक है और बंगाल विभाजन का विरोज जो है वो किस पत्रिका के माध्यम से किया गया था यह भी क्वेशन पूछा जा चुगा है तो संजीवनी नाम याद रखिएगा 1905 इसवी में क्रिशन कुमार मित्र ने संजीवनी में ही सरव पर्थम स्वदेशी आंदोलन का विचार दिया था यह भी याद रखना है ठीक है क्रिशन कुमार मित्र ने स्वदेशी का जो विचार दिया था स्वदेशी आंदोलन का विचार दिया था वह संजीवनी के माध्य निट्ट है 16 अक्टूबर 1905 इस वी को पूरे बंगाल में शोक दिवस तथा रविंद्र नाथ टैगोर के सुझाओ पर राखी दिवस का आयोजन किया गया था याद रखना है 16 अक्टूबर 1905 ठीक राखी दिवस और साथ में शोक दिवस और राखी दिवस मनाने का प्रस्ताओ दिया था रविंद्र नाथ टैगोर जी ने यह भी याद रखना है ठीक नेक्स्ट बंगाल विभाजन जो किया गया था वह दो भाग में किया गया था एक पूर्वी बंगाल एक पश्मी बंगाल तो पूर्वी बंगाल में था असम एवं पूर्वी बंगाल का कुछ जिला जैसे राजसाही चटगाओ और धाका जनसंक्या इसकी थी तीन करोर दस लाक और चेत्रफल था, एक लाख छे हजार पांसो चालिस तो ये सब याद रखने की जुरूद नहीं है, असम एवन पूरवी बंगल का कोई चेत्र था, ये याद रखिएगा पूरवी बंगल में, और पश्चीम बंगल में भिहार, उरिसा और पश्चीम बंगल था, ये च 7 अगस्त 1905 इसवी को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोशना की गई थी तथा बहिस्कार का प्रस्ताव पारित किया गया था 7 अगस्त 1905 इसवी कलकत्ता के टाउन हॉल में अब विभिन्य छेत्रों में अंदोलन का नेत्रित्व कीनों ने किया था तो महराष्टरा से बाल गंगाधर तिलक एवं उनकी पुत्री केत्गर ने दिल्ली से सयद हैदर खाने, पंजाब एवं उत्तर परदेश से अजीत सिंग, लाला लाजपत राय, जैपाल, गंगाराम एवं स्वामी श्रधानन्दने और मद्रास प्रेसिडेंसी से चिदंबरम पिल्लाई, सुब्रमन्यम अयर, आनन्द चार्लू और टीम नायक ठीक है, तो पंजाब एवं उत्तर परदेश और महराष्टरा वाला याद रखियेगा, आगे देख लेते हैं यह question पूछा गया है कि बंग भंग या फिर स्वदेशी आंदोलन को सरवाधिक सफलता किस आंदोलन से मिली थी तो सरवाधिक सफलता मिली थी विदेशी माल के बहिसकार से ठीक है, यह question हूँ बहु पूछा जा चुका है, इसलिए याद रखियेगा स्वदेश बांधव समीती से संबंदित कौन है तो अस्विनी कुमारदत याद रखियेगा अस्विनी कुमारदत स्वदेश बांधव समीती और आचार्य प्रफुल चंद्रराय बंगाल केमिकल्स फैक्टरी तो कला इवं संसकृती के छेतर पर स्वदेश आंदोलन का सर्वादिक प्रफौव पराथ या भी घटना चकड़ से Question लिया गया है याद रखियेगा बंकिम चंद्र चटर्जी का वंदे मातरम आंदोलन का राष्ठगान बना था यह भी याद रखना है कि आंदोलन का राश्ट्रगान जो बना था वह था वंदे मातरम वंकिम चंदर चटर जी नेच्ट है रविन्दरनाड टैगॉर ने इसी समय आमार सोनार बांगला की रचना की थी जो बाद में बांगला देश का राश्ट्रगान बना था राश्ट्रिय गीत बना था नेक्स्ट बंगाल नेशनल कॉलेज की अस्थापना कलकत्ता में की गई थी 14 अगस्ट 1906 इसवी को और अरविंद घोस इसके प्रतम प्रधाना ध्यापक बने थे यह भी हुबहु पूछा गया है नेक्स्ट अगस्ट 1906 इसवी में नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की सुरुवात की गई थी नेक्स्ट है कौन सा वर्ग स्वदेसी आंदोलन से और प्रभावित रहा था तो क्रिसक एवं मुसल्मान वर्ग याद रखियेगा यह पूछा जा चुका है क्रिसक एवं मुसल्मान वर्ग स्वदेसी आंदोलन से अचुता रहा था या फिर और प्रभावित रहा था स्वदेसी आंदोलन के प्रचार के लिए पारंपरिक योहारो धार्मिक मेलो इत्यादी का सहारा लिया गया था स्वदेसी आंदोलन में नारा क्या-क्या दिया गया था तो आत्म निर्भरता और आत्म सक्ती ये question पूछा गया है कि स्वदेशी आंदोलन का नारा क्या था आत्म निर्भरता और आत्म सक्ती next है करलाईल सरकूलर इसी समय आया था बंगाल सरकार के कारेवाहक सचीर थे करलाईल उनके द्वारा आंदोलन में भाग लेने पर छात्रों की सरकारी सहता बंद करने तथा विस्विद्यालियों की मानेता रद्द करने के लिए करलाईल सरकूलर जारी किया गया था कारलाइल सर्कूलर के विरुद्ध इंटी कारलाइल सर्कूलर समीती जो थी वो बनाई गई थी भारतियों के द्वारा और उसके सचीव चुने गए थे सचिंद्र प्रसाद बसू निक्स्ट है डॉन सोसाइटी के सचीव सतीष चंद्र मुखरजी थे जिनोंने बंगाल में राश्ट्रिय सिक्षा को फैलाने में सबसे बड़ा कारे किया था तो ये पुछा आसकता है कि डॉन सोसाइटी ने क्या कारे किया था और इसके सचीव कौन थे डॉन सोसाइटी के सचीव थे सतीश चंद्र मुखर जी और इन्होंने बंगाल में राश्ट्रिय सिक्षा को फैलाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया था नेक्स्ट है ये कोश्चन पूछा गया है रंगपूर नेशनल इस्कूल की अस्थापना कब हुई थी? आठ नवंबर 1905 इस्वी रंगपूर नेशनल इस्कूल और राश्ट्रिय सिक्षा परिशत की अस्थापना किस ने की थी? सद्गुरु दास बनर जी 15 अगस्थ 1906 को अस्थापना की गई थी स्वदेसी अंदोलन में महिलाओं ने सक्डिय भागिदारी निभाई थी? या पूजाया चुका है कि महिलाओं की सक्डिय भागिदारी सरवपर्थम किस अंदोलन में दिखाई दी थी? तो स्वदेसी अंदोलन में ठीक है स्वदेसी अंदोलन ने किसानों को प्रभावित नहीं किया था लेकिन एक मातर जगा था वारी साल जहां पर किसानों ने भी स्वदेसी अंदोलन में भाग लिया था ठीक है ठाका के नवाब सलिम उल्लाह स्वदेशी आंदोलन के विरोधी थे तो आगा ये लोग जो थे मुसलमान लोग अधिकतर जो थे वो स्वदेशी आंदोलन के विरोधी थे ठीक है कुछी लोग जो थे वो साथ दिये थे नेक्स्ट है 1905 इसवी में कॉंग्रेस के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता करते हुए गोपाल कृष्ण गोखले ने स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किया था तो अध्यक्षता किस ने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी 1905 इस्वी में जो कॉंग्रेस का अधिवेशन हुआ था बनारस में उसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखली ने की थी याद रखिएगा 1906 इस्वी कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी और उन्होंने सरव प्रथम स्वराज की मांग की थी 1907 इस्वी में कॉंग्रेस के सूरत अधिवेशन में उग्रवादी नेताओं ने स्वयम को कॉंग्रेस से अलग कर लिया था और यहीं से कॉंग्रेस का विभाजन हो गया था उधारवादी और उग्रवादीयों में और यहाँ अधिवेशन पहले कहा होना था नागपूर में होना था ठीक है थोरा सा पानी पी लें उसके बाद देखते हैं बहुत कम लोग जुड़े हुए आज चारी लोग जुड़े हुए एक और अभी आई है बारी बारी से लोग जुर रहें और हट रहें पता नहीं क्यों चलिए नेक्स्ट है अपना अरुंडेल कमीटी 1906 भी अरुंडेल कमीटी ततकालीन वायसराय लॉड मिंटो ने राजनितिक सुधा के विशे में सलाह देने के लिए अगस्ट 1906 में अरुंडेल कमीटी का गठन किया था इस कमीटी ने विवाजित बंगाल को पुना संजुक्त करने की आवशक्ता पर बल दिया था इसके फलसुरूप बिटिस सरकार ने 1911 इस्वी में पुना बंगाल को एक कर दिया था दिल्ली दर्वार में और बंग-भंग को रद्द कर दिया गया था दिसंबर 1911 इस्वी में वायसराय लाड हार्डिंग दितिये के द्वारा इंगलैंड के समराट जोर्ज पंचम तथा महरानी मेरी के स्वागत में दिल्ली में भव्य दर्वार का योजन किया था जिसे दिल्ली दर्वार कहा जाता है और यही पर बंग भंग को रद्द करने की बात की गई थी साथ ही राजधानी जो थी भारत की वह कलकत्ता से दिल्ली अस्थानांतरित की गई थी और यहां से आपका बंगाल से बिहार और उडिसा जो है वो यही पर अलग करने की गोशना की गई थी जो की 1912 में इंप्लिमेंट हुआ था अब देखते हैं कॉंग्रेस का विभाजन सूरत अधिवेशन 1907 इसवी इस अधिवेशन में प्रथम मतभेद हुआ था प्रिंस ओफ वेल्स के स्वागत को लेकर के और राश्ट्रवादियों ने इसके स्वागत का विरोध किया था 1905 इसवी में लाला लाजपतराई ने अपने भासन में सत्यागरा को अपनाने का सुझाओ दिया था कॉंग्रेस के मंच से पहली बार सत्यागरा को अपनाने का सुझाओ किसने दिया था लाला लाजपत राय ने 1905 इस्वी में नेक्स्ट है 1906 इस्वी में राश्ट्रवादी जो थे वो लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे लेकिन उदारवादियों ने दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बना दिया था उदारवादियों की संख्या जादा थी इसले दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष बन गये थे इस मामले पर जो है विरोध जो है फैल गया था दोनों के बीच में 1907 इस्वी में कॉंग्रेस अधिवेशन में भी लाला लाजपत राय जी की जगा रास विहारी गोष को अध्यक्ष प्रत्यासी के रूप में प्रस्तूत कर दिया गया था जिससे जो मतभेद था वो और ज्यादा बढ़ गया था तो यही सब कारण था नेक्स्ट है कोउंग्रेस जो है वो दोभाग बढ़ गया था तो भारतिय राश्ट्रिय चले गया थे जो की मून संस्था थी और उगर वादी या राश्ट्रवादी जो थे उन्होंने नेशनलिस्ट पार्टी बनाई थी ठीक है 1908-1919 में इलाहाबाद में अधिवेशन करके गरम पंथियों के लिए कॉंग्रेस का द्वार हमेशा के लिए बंद कर दिया गया था सूरत में रद अधिवेशन को फिर से मद्रास में आयोजित किया गया और उसके अधियक्ष जो थे वो रास विहारी खोष थी रहे थे 1907 में रास विहारी खोष अधियक्ष थे लेकिन उस समय जो आपका विभाजन हो गया था इस कारण से रद कर दिया गया था कॉंग्रेस का दिवेशन और फिर से जो है आपका मदरास में आयोजित किया गया वही अधिवेशन और अधियक्ष वही थे रास विहारी खोष दिल्ली दरवार के बारे मैंने बता ही दिया अब चलते हैं सोतंता संग उदारवादी अब चलते हैं जो आपका क्रांतिकारी आंदोलन वगेर हुआ था उसमें चलते हैं तो कुछ जो इसमें इंपोर्टेंट लोग थे या फिर कुछ जो इंपोर्टेंट केस था उन सब के बारे में थोड़ा सा देखते हैं क्रांतिकारियों के बारे में सबसे पहला है महराश्ट्र में क्रामतिकारी आंदोलन तो क्रामतिकारियों का सबसे पहला केंद्र जो था वह महराश्ट्र बना था जहां पर पूना जी लेके चितपावन ब्राह्मनों ने सरवपर्थम स्वराज के प्रती अपना प्रेम दर्साया था ठीक है चितपावन ब्राह्मन ही थे आपके बेडी सावर्गर वगेरा जो थे ये सब जो थे चितपावन ब्राह्मन ही थे तिलक जी जो की स्वयम चितपावन ब्राह्मन थे उन्होंने अपने पत्र केसरी को महाराश्टर में उनका जो पत्र था उसका नाम تھा केसरी जो कि महराष्टर में क्रामतीकारी राष्टरवाद के उद्यक कषरे उसी को जाता है केसरी जो पत्र था बालगंगधर तिलक का उसको जाता है तिलक ने 1813 ये बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है पूछा जा चुका है दोनों उत्सब का सुरुवात 1893 इस्वी में तिलक ने गनपती उत्सब और 1895 इस्वी में सिवाजी उत्सब की सुरुवात की थी ठीक है ये दोनों पूछा जा चुका है ओके याद रखिएगा शिवाजी उत्सब भी और गनपती उत्सब भी सबसे पहले गनपती उत्सव अठारा सो तेरानवे और उसके बाद अठारा सो पंचानवे में आपका सिवाजी उत्सव याद रखिएगा नेक्स्ट है व्यापम मंदल यह भी बहुत इंपोर्टेंट था अठारा सो च्यानवे संटानवे सि में दामोधर हरी चापेकर तथा बाल कृष्ण हरी चापेकर जिनको चापेकर बंधू कहा जाता है उन्होंने अस्थापना की थी व्यापम मंदल की जो कि सबसे पहला जदी करांतिकारी संकटन बोला जाये किसी को तो व्यापम मंदल ही था ठीक है और इन दोनों ने मिलकर चापेकर बंधुओं ने मिलकर के 22 जनवरी 1897 इस्वी को प्लेग कमिशनर रैंड तथा आयर्ष्ट की हत्या कर दी थी और 18 अप्रेल 1898 इस्वी को इने फांसी दे दी गई थी नेक्स्ट है चापेकर बंधुओं का संबंध करांतिकारी हिंदू धर्म संग से भी था और उनकी प्रेणा का स्रोत्था आर्य बांधव समाज 1917 इस्वी में आतंकवाद की घटनाओं की जाज के लिए बनाई गई रॉलेट कमिशन ने पूना में इन घटनाओं को भारतिये आतंकवाद का प्रथम विस्फोट कहा था ये चाबेकर बंदू ने जो रेंडर्स की हत्या की थी उसी को भारतिये आतंकवाद या फिर भारतिये क्रांती का प्रथम विस्फोट कहा गया था इसको रॉलेट कमिशन के दौरा ठीक है रॉलेट कमिशन जो की 1917 में आया था आगे देख लेते हैं रेंड एवम आयर्ष्ट की हत्या में हत्या भारत में यूरोपियों की प्रथम राजनितिक हत्या थी तिलक जी ने केसरी के अपने लेख में इस हत्या की तुलना सिवाजी द्वारा अफजल खां की हत्या से की थी और इसले के करण ही तिलक जी को 18 मा की सजा देश त्रोह के आरोप में मिली थी ठीक है तो 18 मा की सजा तिलक जी को मिली थी या तो कही बार पूछा आ चुगा है कि कितने मा की सजा मिली थी तो 18 मा की सजा मिली थी ठीक है यहाद रखिएगा और बाल गंगादर तिलक जी के बारे में थोरा सा जाल लेते हैं इनके बारे में कोश्चन पूछा आ सकता है तो 1856 इसवी से लेकर 1926 इसवी तक इनका कारेकाल रहा था सॉरी इनका जर्म 1856 में हुआ और 1926 में इनकी मृत्ति हुई थी उपाधी इनको लोकमाने और भारत के बेताज बास्साह का उपाधी दिया जाता है इनका पत्र था ये दोनों पत्र पूछा जाता है एक था माराठा और दूसरा था केसरी माराठा में इनके सहयोगी थे अगरकर जी और केसरी में इनके सहयोगी थे केलकर जी और दोनों का प्रताशन हुआ था 1881 हिस्वी में याद रखेगा मराठा और केसरी तिलग जी पहले वेक्ति थे जिनें पत्रकारिता के लिए सजा हुई थी चीके 1882 हिस्वी में आगे है 1896-1997 हिस्वी में इन्होंने महराष्ट्र में कर नौ देने का अंदोलन चलाया था 1908 हिस्वी में इनको 6 वर्स की सजा दी गई थी मांडले जेल वर्मा में इनको रखा गया था यह पूछा भी जा चुका है और इसी दोरान इन्होंने गीता रहस से लिखा था गीता रहा से भी पूछा या चुका है कि किसकी पुस्तक है तो बाल गंगादर तिलक जी की पुस्तक है और इनकी सजा के विरोध में बंबई के कपरा मिल मजदूरों ने 1908 में पहली राजनीतिक हर्ताल की थी यह भी याद रखना होगा ठीक है 1908 में बंबई के कपरा मिल मजदूरों ने सरप्रतम राजनीतिक हर्ताल की थी नेस्ट है वेलेंटाइन सिरोल जो की इंडियन अनरेश्ट के लेखक है इंडियन अनरेश्ट नामा कुस्तक के लेखक है वेलेंटाइन सिरोल और इनों ने तिलक को भारतिय असांती का जर्मदाता कहा है यह question हू बहू पूझा जा चुका है तो याद रखिएगा भारतिय असांती के जर्मदाता कि इनको कहा गया है तो बाल गंगाधर तिलक को कहा गया है किनों ने कहा है तो वैलेंटाइन सिरोल ने कहा है और उनकी पुस्तक का नाम क्या था, इंडिया अन्रेष्ट Next है, मित्र मेला मित्र मेला जो है, 1904 इसवी में इसके स्थापना की थी विनायक दामोदर सावरकरजी ने यानि की बीडि सावरकरजी ने ठीक है, नासिक में इसके स्थापना हुई थी और उद्देश्य क्या था तो गनपती उत्सव मनाना इसका उद्देश्य था मित्र मेला ही बाद में चलकर अभिनव भारत नामक गुप्त संस्था बन गई थी तो अभिनव भारत की अस्थापना किनों ने की थी? बीडी सावरकर और उनके भाई ने की थी अभिनव भारत के बारे में यदि हम लोग देखें तो 1904 इस्वी में ही नासिक में इसकी अस्थापना की गई थी और 1906 इस्वी में सावरकर जी लंडन गए थे और फिर भी यह संस्था कारियरत रही थी अभिनव भारत ने पांडुरंग महादेव वापट को रूसी क्रांतिकारियों से बम बनाना सीखने के लिए भेजा था ठीक है तो याद रखिएगा पांडुरंग महादेव वापट नेक्स्ट है गनेश दामुदर सावरकर को मित्र मेला के लिए कविताय लिखने के कारण 9 जून 1909 इसवी को आजीवन निर्वाशन की सजाद दी गई थी जो की बिडी सावरकर के भाई थे नेक्स्ट नासिक सढ़ियन्थर केस यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट केस है 1909 इसवी नासिक सढ़ियन्थर केस 21 दिसंबर उनिस्टोनोई स्वी की रात को नासिक के जिला मजिस्ट्रेट जैक्सन को करवे गुट के अनन्त लक्षमन कनहारे ने गोली मार दी थी और इसी पर नासिक सध्यंत्र केस चलाया गया था आगे हैं बंगाल में क्रांतिकारी अंदोलन तो बंगाल में क्रांतिकारी अंदोलन का सुत्रपात जो किया था सुर्वाट जो की थी वह भद्र लोक समाज में की ठीक है यहाद रखिएगा नेक्स्ट है बंगाल में क्रांतिकारी अंदोलन को फैलाने का स्रे जो है वारिंदर कुमार घोस को जाता है जो की अरविंद घोस के छोटे भाई थे ठीक है वारिंदर कुमार घोस और भुपेंदर नाथ दत इनोंने बंगाल में क्रांतिकारी अंदोलन का सुत्रपात किया और ये बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है युगांतर का संपादन इनी दोनों ने मिलकर के किया था वारिंद्र कुमार गोश और भुपेंदर नाथ दत ने प्रकाशन किया था किसका युगांतर नामक पत्र का प्रकाशन किया था बहुत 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 ज़्यादा इंप इसके संस्थापक थे और इसका उद्देश्य था खून के बदले खून ठीक है इसकी पूर्व वर्ती संस्था थी भारत अनुस्विलन समीती और प्रतम सम्नेलन जो हुआ था वह कलकत्ता में हुआ था 1906 इस्वी में नेक्स्थ है धाका अनुस्विलन समीती यह भी बहुत जादा इंपोर्टेंट है 1904 इस्वी में धाका में अस्थापना की गई थी संस्थापक थे पी मित्रा और पुलीन दास इसका मुख्याले भी जो था वो कलकत्ता में था और दूसरा मुख्याले था धाका में नेक्स्थ है बंगाल में प्रतम क्रामतिकारी संगठन का नाम जो था वो था अनुस्विलन समीती 1902 इस्वी में मिंदनापुर में ज्यानेंद्र नात बसु के द्वारा इसके अस्थापना की गई थी तथा कलकत्ता में जतिंद्र नात बनर्जी और वारेंद्र कुमार घो घो पुस्थ के बारे में कुछ है 1905 इते माधिर नामक पुस्थ है ओरो और 1907 इते में इंनों ने वर्तमां रननिती नामक पुस्थ है जो के अविनास चंद्र वट्टा चारी के दौरा प्रक朝ित किया गया था 1906 इस्वी में इन्होंने युगांतर पत्रिका का प्रकासन किया था जिसके प्रतम समपादक थे भुपेंद्र नाथ दत ठीक है तो ये याद रखना है युगांतर पत्रिका बहुत जादा इंपोर्टेंट है और युगांतन पत्रिका जो था वो 1908 में बंद हो गया था ठीक है और इन्होंने बारेंद्र कुमार घोष ने एक और पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था मुक्ति कौन पाए मुक्ति किस मार्ग से या दोनों एक ही किताब है मुक्ति किसमारक से या फिर मुक्ति कौन पाई next है संध्या यह आपका कुछ पतरिकाओं का नाम है संध्या नाम की पतरिका जो है वो ब्रह्म बांधव उपाध्याइ की पतरिका थे और यह बहुत ज़़ादा इंपोर्टेंट है वन्दे मातरम वंदे मातरम पूछा जा चुका है अरविंद घोस्त की पत्रिका थी वंदे मातरम नेक्स्ट है मनिक तुल्ला पार्टी मनिक तुल्ला पार्टी की अस्थापना भी की थी वारिंद्र घोस्त ने 1907 वारेंद्र घोस ने मनिक तुल्ला पार्टी की अस्थापना की थी यह भी बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है किंस फोर्ट की हत्या का प्रयास 30 अपरेल 1908 इस्वी को और यह जो है BPSC के लिए बहुत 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 ज्यादा इंपोर्टेंट है 30 अपरेल 1908 इस्वी को मुझहफरपुर में खुदी राम बोस और प्रफुल लचाकी ने न्यायाधिस किंग फोर्ड को पर बम फेका था लेकिन वो बच गया था और मिस्टर कैनेडी की पतनी और पुत्री मारी गई थी खुदी राम बोस और प्रफुल लचाकी ने किंग्स फोर्ड पर बम फेकने का प्रयास किया था प्रफुल लचाकी ने निरासा में आत्मात्या कर ली जब कि खुदी राम बोस को 1908 इस्वी में मात्र 15 वर्स की आयू में फासी दे दी गई थी और फासी पर चड़ने वाले ये सबसे कम उम्र के क्रामतिकारी थे या फिर सोतंतरता से नानी थे याद रखिएगा पूरे भारतिये सोतंतरता संगर्ष में सबसे कम उम्र में फासी काने वाले यही थे नेक्स्ट है अलिपूर सर्यंत्र केस अठारा माई 1908 हिस्वी को कलकत्ता के अलिपूर अदालत में 34 वेक्तियों को अवयत सस्त्र रखने के आरोप में पेस किया गया था इसी को अलिपूर सर्यंत्र केस कहा जाता है नेक्स्ट है अरविंद घोस के बारे में कुछ चीजे है जो की इंपोर्टेंट है इन्होंने कर्म योगी नामक पत्र अंग्रेजी में प्रकासित किया था इसके अलावा 1916 हिस्वी में पांडी चेरी में अरोविल आश्रम की अस्थापना अरविंद घोस ने की थी बहुत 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 ज़्यादा इंपोर्टेंट है या पूछा या चुका है अरोविल आश्रम की अस्थापना अरविंद घोस ने की थी 1916 हिस्वी में आगे है 11 दिसंबर 1908 हिस्वी को अनुसुलियन समिती को गैर कानूनी घोसित कर दिया गया था नेक्स्ट है कुछ पॉइंट इंपोर्टेंट है रविंद्र नाथ टैगोर को गुरुदेव नाम से सरव पर्थम किसने संबोधित किया था तो यह क्वेशन पूछा या तो इसका अंसर होगा ब्रह्म बांधव उपाध्याए ब्रह्म बांधव उपाध्याए जो की राम कृष्ण मठ के स्वामी थे नेक्स है हार्डिंग बंकांड जो था वह अपका 23 दिसंबर 1912 इस वी को हुआ था ठीक है और जब राजधानी परिवर्तन हो रहा था कलकत्ता से तिली उसी टैम में यह बंफिका गया था इसमें बसंत विश्वास एवं मनमत नात के द्वारा यह बंफिका गया था और मतलब प्लान जो बनाये थे वो रास विहारी घोस बनाये थे तो याद रखिएगा बसंत विश्वास और मनमत नात के द्वारा यह फिका गया था इसी को दिल्ली सड्यांतर केस भी कहा जाता है तो हार्डिंग बमकांड और दिल्ली सड्यांतर केस दोनों एक ही है नेक्स्ट है रास बिहारी बोस ने द्वीतिय विश्व युद्ध के समय 1942 सिस्वी में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग का गठन किया था और यही जो है बाद में आजाद हिंद फौज के अस्थापना में महतपूर्ण भूमी का निभाई थी ठीक है उसके बाद है रॉलेट कमीटी रिपोर्ट में 1906 से लेकर 1917 इस्वी के दोरान 110 डाके तथा हत्या के 60 प्रयासों का उल्लिक मिलता है अब चलते हैं थोड़ा पंजाब में क्रामतिकारी आंदोलन देख लेते हैं पंजाब में बाराम बार पढ़ने वाले अकालो और भूर आजासों तथा सिचाई करों में वृद्धी के परिनाम सरुप क्रामतिकारी आतकवाद का उदै हुआ था पंजाब में क्रामतिकारी आंदोलन के प्रनेता जो थे उनका नाम था जतिन मोहन चटर जी और इन्होंने 1904 इस्वी में सहारन पूर में भारत माता सोसाइटी नामक गुप्त संस्था बनाई थी तो भारत माता सोसाइटी नामक गुप्त संस्था की अस्थापना किस ने की थी जतिन मोहन चटर जी याद रखिएगा 1904 इसमी में सहारनपुर में और इनके सहयोगी थी लाला हर्दयाल अजीद सिंग जी और सूफी अंबा और बाद में लाला हर्दयाल ने अमेरिका जाकर के कदर पार्टी की अस्थापना की थी जो की पहले भी देख लिए थे हम लोग अब इसमें है लाहोर सड्यंत्र यह ज़्यादा इंपोर्टेंट नहीं है लाहोर सड्यंत्र पूछा भी नहीं गया है तो इसको छोड़ देते हैं अब कुछ प्रमुक जो क्रांतिकारी संगठन थे उनके बारे में थोरा सा ब्रीफली पढ़ लेते हैं पहला है मित्र मिला 1899 में अस्थापना सावरकर बंधों ने की थी बिडी सावरकर और आपके गनेश दामोदर सावरकर ने महराष्ट्रा में दूसरा है अनुसीरन समीती 1902 इस्वी में और इससे जुड़े हुए थे वारिंद्र घोस जतिंद्रनाथ बनर जी प्रबोध मित्र पुलिंदास और सतीष चंद्र बोष तो वारिंद्र घोस और जतिंद्रनाथ बनर जी ये दोनों नाम इंपोटेंट है साथ में इसोसियेशन 1904 इस्वी सचिंद्रनाथ सान्याल राम प्रसाद विस्मिल और योगेश चतर जी यदि ऑप्सन आता है तो जो है आपका सचिंद्रनाथ सान्याल को प्रिफरेंस दिया जाएगा 1924 इस्वी में अस्थापना हुई थी बंगाल में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियेशन नेक्ट है हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन ये आपका कहीं कहीं चंदर सेखर आजाब देता है कहीं भगा सिंग देता है चुकि भगा सिंग जो थे उन्हों 1928 इस्वी में अस्थापना की गई थी दिल्ली फिरोस्ता कोटला के मैदान में। नेक्ट है यूगांतर, 1906 इस्वी में अस्थापना हुई थी यूगांतर और वारेंद्र घोस और भुपेंद्र नात्दत इससे जुरे हुए थे। नेक्स्ट है आपका अंजुमन ए मुहिसबान ए वतन सरदार अजीद सिंग 1910 इस्वी लहौर और ये अजीद सिंग जो थे वो आपके भगत सिंग जी के चाचा थे। अब है आपका विदेशों में क्रामतिकारी आंदोलन तो थोरा सा देख लेते हैं इसमें कुछ पॉइंट जो है वो इंपोर्टेंट है इंडिया होमरूल सोसाइटी 1905 में लंदन में अस्थापित किया गया था इंडिया होमरूल सोसाइटी स्यामजी कृष्ण वर्मा के द तो इंडिया होमरूल सोसाइटी स्यामजी कृष्ण वर्मा याद रखिएगा ठीक है लंदन में अस्थापित हुआ था 1905 इस्वी हाँ ये भी इंपोर्टेंट है लंदन में इंडिया हाउस की अस्थापना किस ने की थी तो ये भी स्यामजी कृष्ण वर्मा ये पूछा जा चुका है लंदन में इंडिया हाउस की अस्थापना की गई थी या बिपीसी में भी पूछा गया कि इंडिया हाउस की और बाद में वर्मा जो आपके स्याम जी कृष्ण वर्मा जब वापस चले गए थे लंदन छोर करके पेरिश चले गए थे तो उस समय इंडिया हाउस का नित्रितु सम्भाला था वीडी सावरकर जी ने और दस माई 1908 हिस्वी में इंडिया हाउस में गदर दिवस मनाया गया था और इसी समय सावरकर जी ने इंडियन वार ओफ इंडिपेंडेंस 1857 लिखा था और 1857 की क्रांती को भारत का प्रतम सोतंता संग्राम बताया था नेक्ट है करजन वाईली की हत्या बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है मदल लाज धिंग्रा जी ने की थी करजन वाईली की हत्या 1909 इस्वी में ठीक है लंदन में 1 जुलाई 1909 इसवी को और इंडिया ओफिस के राज़ितिक सलाकार करजन वाइली की गोली मारकर हत्या इन्होंने कर दी थी दीगरा जी को गिरफ्तार करके फासी दे दी गई तथा सावरकर जी को नासिक सर्जयंत्र केस एवं अन्य मामलों में फसा कर भारत भेज दिया गया था इसलिए इंडिया हाउस जो था वह थोरा सा निस्क्रिय हो गया था नेक्स्ट है मैडम वीखा जी कामा के बारे में कुछ पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है तो महाराश्र के पारसी परिवार से ये सम्मंदित थी और स्यामजे कृष्ण वर्मा की सहयोगी थी मैडम वीखा जी उस्तम कामा जो थी वो 1902 इस्वी में भारत उन्होंने छोड़ दिया था और यूरोप और अमेरिका में क्रामती कारी प्रचार करने लगी थी अगस्ट 1907 इस्वी ये बहुत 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 ज़्यादा इंपोर्टेंट है कई बार पूचा जा चुका है कि अगस्ट 1907 इस्वी में मैडम भीखा जी कामा ने इस्टूट गार्ड जर्मनी में इस्टूट गार्ड भी पूचा गया है जर्मनी भी पूचा गया है तो दोनों याद रखियेगा इस्टूटगार्ड जर्मणी में अंतर राष्ट्रिय समाजवादी कॉंग्रेस में भाग लिया था तथा उतेजनापूर्ण भाजन दिया था और इसी सम्मेलन में मैडम कामा ने भारत का राष्ट्रिय तिरंगा फाराया था जिसका कलर क्या था हरा पीला और लाल ठीक है तो ये कोशन पूछा जाता है कि इस्टूटगार्ड जर्मनी में किनों ने भारतिय तिरंगा फाहराया था तो मैडम भिखाजी कामा ने कब अगस्त 1907 इस्वी में और मैडम कामा को Mother of Indian Revolution कहा जाता है ये भी यादर कियेगा Mother of Indian Revolution मैडम भिखाजी कामा नेक्स्ट है अमेरिका में चलते हैं तो 1907 इस्वी में द्वारका नाथ दास ने कैलिफोर्निया में भारतिय स्वतंतरता लीग की अस्थापना की थी 1907 इस्वी द्वारका नाथ दास कैलिफोर्निया में भारतिय स्वतंतरता लीग की अस्थापना की गई थी और अगले वर्स उन्होंने स्वतंतर हिंदुस्तान नामक समाचार पत्र प्रकासित करना सुरू किया था स्वतंतर हिंदुस्तान जाद रखिएगा 1913 इस्वी में सोहन सिंग भाखना ने हिंदु एसोसियेशन ऑफ अमेरिका की अस्थापना की थी और इन्होंने 1857 इस्वी के विद्रो की अस्मृति में एक साथाहित पत्र गदर का भी प्रकाशन किया था तो गदर का प्रकाशन इन्हों ने किया था सोहन सिंग भाखना ने और इसी कारण से इस संगठन का नाम भी पढ़ गया था गदर पार्टी तो गदर पार्टी जो था वो पहले हिंदू एसोसियेशन ओफ अमेरिका के नाम से जाना जाता था गदर पार्टी ने सेन फ्रांसिस्को में युगांतर आस्रम से कारे किया था या भी याद रखिएगा युगांतर आस्रम की अस्थापना कहा की गई थी सेन फ्रांसिस्को नेक्स्ट है गदर पार्टी अंदोलन के बारे में तो एक नॉम्बर 1913 इसवी को सेन फ्रांसिस्को में लाला हर्दयाल जी ने गदर पार्टी के अस्थाबना की गई थी और इसके अध्यक्ष कौन थे सोहन सिंग भाखना थे इसमें अन्य प्रमुख नेता जो थे वो थे राम चंद्र, बरकत तुल्ला, रास विहारी बोस, राजा महेंदर परताप, अब्दुलरह्मान और मैडम भिखाजी कामा राजा महेंदर परताप के बारे में हम लोग पढ़ेंगे बहुत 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 जादा इंपोर्टेंट पॉइंट, ठीक है आगे, लाला हर्दयाल को बाद में अमेरिका छोड़ना परा, तथा गदर पार्टी का नेत्रितुर राम चंद्र जी ने संभाला था प्रत्म विस्व युद्ध के समय गदर पार्टी को अवैद खोसित कर दिया गया था और है भारतिय सोतंतरता समीती, इसके अस्थापना बर्लिन में की गई थी लाला हर्दयाल के द्वारा उसके बाद है अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में राजा महेंदर प्रताप के बारे में बहुत ज़्यादा इंपोटेंट है कि भारत की प्रतम और अस्थाई सरकार का गठन किया था राजा महेंदर प्रताप जी ने अपने सहयोगी बरकत उल्ला के साथ मिलकर कब 1915 इस्वी में अफगानिस्तान के काबूल में भारत की प्रतम और अस्थाई सरकार का गठन किया था किनों ने? किनों ने? अभी ज़स्ट बताया हूँ कोई सुनवीर आए की नहीं हुझे? हो ते नहीं हलो हलो हमको लगा सो रही है अपलग सुनते हैं सुन थीक है ठीक है स्टार्ट बपर माइक आफ कर लीजे तो यह याद रखिएगा ठीक है राजा महेंदर प्रताब और इसके राश्टर पती थे राजा महेंदर प्रताब और प्रधार मंतरी थे बरकतुल्ला इस आस्थाई सरकार के और राजा महेंदर प्रताब की सरकार को जर्मनी एवं रूस ने मान्यता भी ती थी नेच्छ है कामा गाटा मारू प्रकरण यह भी इंपोर्टेंट है कामा गाटा मारू जो था वो एक जहाज था ये भी पुछा जाता है कि कामा गाटा मारू क्या था तो ये एक जहाज था जिसे पंजाब के गुरू दत्य सिंग ने मार्च 1914 इसवी में हांग कॉंग के एक सिर्मन सिपिंग एजेंट मिश्टर बूने के जरिये किराय पर लिया तो इतना नहीं पूछा जाएगा लेकिन गुरू दत्य सिंग याद रखिएगा गुरू दत्य सिंग कामा गाटा मारू प्रकरन और कामा गाटा मारू जो था वो एक जहाज था ठीक है बलवंत सिंग के नेतितु में सोर कमीटी का गठन किया गया था यहाँ पर कलकत्ता का बजबज बंदरगाह पर ये लोग पहुँचे थे और वहाँ पर पुलिस से जहरब हुआ था जिसमें 18 लोग मारे गया थे करांतिकारी आंदोरन के बारे में यही है कुछ विदेश में जो अस्थापित हुआ था वो देख लेते हैं और उसके बाद फिर जो है इसके बारे में देख करके फिर छोड़ देंगे आज बहुत ज़्यादा लोग जुरे हुए नहीं है तीन-चार लोग ही जुरे हुए तो इतना करके आज छोड़ देंगे विदेशो में संचालित कुछ करांतिकारी संगटनों के बारे में देख लेते हैं पहला है पेरिश इंडियन सोसाइटि उने सो पांचिसवी मेडम कामा ने अस्थापित किया था पेरिश में ठीक है इंडिय इंडिय इंडिपेंडेंस लीग और स्वतंतर सरकार 1915 इस्वी राजा महेंद परताप अफगानिस्तान काबुल यह भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है भारत की प्रतम और 27 सोतंतर सरकार 1915 इस्वी राजा महेंद परताप अफगानिस्तान के काबुल में नेक्स्ट है इंडियन इंडिपेंडेंस लीग रास बिहारी बोस जापान में 1942 इस्वी में और आजाद हिंद फौज 1942 इस्वी मोहन सिंग जी कैप्टन मोहन सिंग जापान में अब कुछ क्रांती कारी गतिवीदियों से जुरे हुए कुछ प्रमुक समाचार पत्र और पत्रिकाएं हैं जिनके बारे में जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो याद रखिएगा युगांतर युगांतर से समंदित है बारिंद्र कुमार घोस और बोपेंद्र नात दत्र नेक्ट है वंदे मातरम अरविंद घोष ठीक है भारत माता अजीत सिंग इंडियन सोसियोलोजिस्ट स्यामजी कृष्ण बर्मा वंदे मातरम अचा वंदे मातरम जो है वो दो है लंदन में अगर पूछा जाए तो मैडम भिखाजी कामा और अगर भारत में पूछा जाए तो हो गए अरविंद घोष ठीक है गदर का प्रकाशन किया था लाला हर्दयाल सेण फ्रेंसिस्को गदर सेण फ्रेंसिस्को लाला हर्दयाल जाए नेक्स्ट बंदी जीवन सचिंदर नात सन्याल बंदी जीवन सचिंद्रनाथ सान्याल भारतिये सोतंदरता संग्राम विनायक तामोदर सावरकर भवानी मंदिर वारेंदर कुमार घोष वर्तमान रन्निती वारेंदर कुमार घोष पथेर दाबी सरत चंदर चटोपा ध्याय और बम मैनुवल पी इन वापट अब कुछ important points है जो की लिये गए है आपके घटना चक्र से तो वो देख लेते हैं Economic History of India Economic History of India की रचना किनों ने की थी? तो उदारवादी नेता रमेश चंदर दत ने की थी और भारत के आर्थेक इतिहास पर लिखी गई या प्रथम पुस्तक थी इसलिए important है भारत के आर्थेक इतिहास पर लिखी गई प्रथम पुस्तक थी Economic History of India लिखा किस ने था? रमेश चंदर दत ने जो की उदारवादी नेता थे वैलवी आयोग का गठन वैलवी आयोग का गठन किया गया था भारतीय व्याय की समिक्षा के लिए कब 1895 इसवी जयाद रखियेगा वैलवी आयोग 1895 इसवी भारतीय व्याय की समिक्षा के लिए स्थापना भारत और इंगलैंड में एक साथ सिविल सिवा परिक्षा कब से सुरू की गई थी? 1886 इसवी से याद रखिएगा नेक्स है कांग्रेस ने स्वराज का प्रस्ताव पारित किया था कब किया था 1905 इस्वी में और इसका उद्देश्य क्या था स्वसासन सुनिश्चित करना आगे देख लेते हैं नेक्स है कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की अंदोलन पद्दती क्या थी तो या हू बहू पूछा गया है राज वाम बंध अंदोलन राज वाम बंध अंदोलन इनकी रननीती थी या ओप्सन में यही दिया हुआ था और यही पूछा भी क्या है इसलिए याद रखियेगा राज वाम बंध अंदोलन नरम दलगे नेताओ की अंदोलन पत्ति नेश्ट है भारत संग के संस्थापत कौन थे सुरेंदरनात बनरजी भारत संग के संस्थापत कौन सुरेंदरनात बनरजी नेश्ट है राश्ट्रिय अंदोलन गरम पंधियों के प्रभाव के अधीन कवाया था 1906 इस विके बाद ठीक है नेक्स्ट है अधिक्तर नरम पंथी निता कहां से थे तो सहरी छित्रों से थे याद रखिएगा सी राज गोपाला चारी ने कहा था स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए केवल कुलीन वर्गों के लिए नहीं ठीक है याद रखिएगा आगे गदर करांती छिरने का प्रमुख कारण क्या था तो यह था प्रथम विशोजध का होना प्रथम विशोजध के कारण गदर करांती छिर गए थी आगे लाला लाजपत अगे उग्रवादियों की पधती तो हम लोगो ने देख लिया राज वाम बंदा अंदोलन और उग्रवादियों की पधती थी अनुकूल प्रा वीघटन जिसको कहा जाता है passive resistance आगे Congress पर अनुने विने और विरोध या फिर प्रार्थना याचना और विरोध की राजनीती का आरोब किसने लगाया था बाल गंगा धर तिलक जीने लगाया था आगे लाला लाजपत राय ने अपना राजनीती गुरू किसको माना था तो मैजिनी को माना था मैजिनी को भगत सिंग भी बहुत सुना करते थे ठीक है तो लाला लाजपत राय ने मैजिनी को अपना राजनीती गुरू बनाया था जो की इंगलेंड के क्रामतिकारी थे और लाला जी ने महजनी की उत्कृष्ट रचना The Duty of Man का उर्दू अनुवाद भी किया था तो The Duty of Man किसकी रचना? महजनी की रचना और उर्दू अनुवाद किनों ने किया था? तो लाला लाजपत राय जी ने किया था Next, तिलख जी को सजा मिलने के बाद दया की वकालत किसने की थी? Max Muller ने, ठीक है? Max Muller ने कहा था संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलख में मेरी दिल्चस्पी है और यही कारण है कि उन्होंने दया की वकालत की थी Max Muller ने तिलख जी के लिए आगे बाल गंगाधर तिलख जी की अर्थी किसने उठाई थी? तो महात्मा गांधी के साथ मौलाना सौकत अली डॉक्टर सैफुदिन किचलू ने बाल गंगाधर तिलख की अर्थी उठाई थी यहाभी पूछा गया है यह सारा चीज पूछा गया इसलिए मैं बता रहा हूँ मौलाना हसरत मुहानी ने सोक गीत परहा था तिलख की मृत्यू का वुई थी एक अगस्त उनिस्सो बीस इसवी को हुई थी बस थोरा सावर पॉइंट बचा हुए है लगबक सातार पॉइंट उसके बाद समप्त कर देंगे इसको आज चलते हैं सावरकर जी ने 1906 इसवी में मैजनी की जीवनी पूर्ण की थी तो मैजनी की जीवनी किसने पूर्ण की थी 1906 इसवी में सावरकर जी ने बीडी सावरकर विनायक दामोदर सावरकर सावरकर जी को इस-इस मूरिया नामक जहाज से इंग्लेंड से भारत लाया गया था जिस पर से वो समुद्र से कूद गये थे समुद्र में कूद गये थे तो नाम था जहाज का इस-इस मूरिया आगे देख लेते हैं तिलक जी को लोक मानने की उपाधी कब मिली थी? अठारा सो संतानवे इस्वी में राज द्रोह के मामले में अठारा महीने की कैद की सजा मिली थी और उसी के बाद इनको लोक मानने की उपाधी दी गई थी आगे देख लेते हैं बर्रा डकैती बर्रा डकैती कब हुआ था? 1908 इस्वी में हुआ था पूर्वी बंगाल में और पुलीन बिहारी दास के नेत्रितों में यह बर्रा डकैती को अंजाम दिया गया था 1908 इस्वी पूर्वी बंगाल याद रखियेगा अलीपूर सड्यंत्र मामले में अरविंद घोस का बचाओ किस ने किया था? चितरंजन दास जी ने किया था याद रखियेगा अलीपूर सड्यंत्र मामले में अरविंद घोस का बचाओ कि इन्हों ने किया था? चितरंजन दास जी ने किया था और इस मामले में 115 लोगों को सजाद दी गई थी सौरी 115 लोगों को और विस्मिल जी ने ही सरफरोसी की तमन्ना लिखा था सरफरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में काकोरी कार्ण में राम प्रसाद विस्मिल जी को गोरखपुर में फासे की सजाद दी गई थी यहां भी कोशन पूशा गया, कहां सजा दी गई थी, गोरखपुर में, किस कार्ण में, काकोरी कार्ण में नेक्स्ट है गदर अखबार, एक नॉवंबर 1913 को गदर अखबार का पहला अंक प्रकासित हुआ था, किस भासा में, उर्दू में और 9 दिसंबर 1913 इस्वी से यहां गुरू मुखी लिपी में भी छपने लगा था, और इसके प्रता प्रिष्ट पर छपता था, अंग्रेजी राज का कच्चा चिठा, यहां किस पत्र के मुख प्रिष्ट पर छपता था, तो गदर आगे, मदल लाल धिंगरा जी को फासी किस जेल में दी गई थी, तो पेंट विले जेल लंदन में दी गई थी, पेंट विले जेल लंदन, याद रखिएगा, मदल लाल धिंगरा जी को फासी वहीं दी गई थी अब आज के लिए इतना ही रहने देता है ज्यादा लोग जुड़े हुए है नहीं और बोलते बोलते मेरा भी थोड़ा मूह दुग गया है ज्यादा लोग होते तो यहाँ पर थोड़ा सा ब्रेक ले करके आगे चलते लेकिन आज छोड़ देता है क्या कोई दिकत तो आज के लिए पर आने देता है बाकी आप लोग पढ़िए खुच से और यह अधुनिक भारतिये तिहार जो है उसमें यह जो अभी सेक्षन चल रहा है यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट सेक्षन है भारतिये सोतंत्रपा संग्राम यह कंप्लीट रुख से परना है खास करके 1885 इसवी से लेकर 1947 इसवी तक ठीक है तो निश्चित तोर पर आप लोग पढ़िएगा खास करके गांधी यूग पर बहुत ज्यादा ध्यान देना है ठीक 1922 इसवी च करेंगे वहाँ ठीक है तो फिलाल यहीं पर रहने दरते हैं जाहिंद वंदे मातरम